हेलो दोस्तों, आइए आज इस वीडियो में समझते हैं ICYMI, ये एक शॉर्ट फॉर्म है। इसका मैसेजिंग में कहाँ यूज होता है और इसका फुल फॉर्म क्या होता है और इसका हिंदी भी देखेंगे। तो इस शॉर्ट फॉर्म का फुल फॉर्म होता है in case you missed it, in case you missed it. इसका हिंदी होता है यदि आप चूक जाते हैं, यदि आप मिस कर जाते हैं। चलिए इसको एग्जाम्पल से समझते हैं। There is a big sale at the mall this weekend, in case you missed it. इस वीकेंड पे एक बड़ी सेल लगी हुई है मॉल में, in case you missed it, यदि आप चूक जाते हैं। मतलब जैसे कि आप चूक ना जाओ, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ कि इस वीकेंड पे एक बड़ी सेल लगी हुई है मॉल में। तो, तो कोई मैसेज आप टाइप कर रहे हैं और आपको लगता है कि अगला बंदा मिस हो सकता है, भूल सकता है, तो वहाँ पे आप बोल सकते हैं in case you missed it, ये आपको करना चाहिए, ये एक नई चीज़ है आपके लिए। तो ऐसे यहाँ पे यूज़ करते हैं। तो आई होप आप समझ गए होंगे। इस वीडियो में इतना ही। Thanks for watching.